तो गाइस एक और वीडियो में सभी का स्वागत है। और कल ही मैंने छोटी सी शॉर्ट वीडियो डाली थी जिसके अंदर मैंने बोला था कि भाई एक करोड़ रुपए की ज़रूरत है और काफ़ी भाइयों ने उसके अंदर कमेंट करे हैं। भाई मुझे नहीं पता था आप इतना सपोर्ट करोगे उस चीज़ के लिए, क्योंकि मैंने बोला था कि भाई बड़ी फैक्ट्री लगानी है और ये ज, ये जो चीज़ मैंने बोली है ये जल्दी ही होने वाली है और आप लोगों का सपोर्ट होगा तभी पॉसिबल हो पाएगी, है ना। तो जल्दी ही वो चीज़ें करने स्टार्ट हो जाएंगी और क्या-क्या चीज़ें रहेंगी उसके अंदर वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा पहले। तो उसके बाद में आप सब अपनी अपनी सजेशंस हैं जो वो मेरे को देना कि भाई ऐसे ऐसे ठीक रहेगा, तो उसके हिसाब से फिर आगे काम करेंगे, ठीक है गाइज। तो अभी बात कर लेते हैं इस वीडियो में कि जितने भी यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, अगर मान लो हम एक ही मॉड्यूल, जैसे कि आप लोगों ने पता होगा कि भाई क्लास एच होता है, क्लास डी होता है, क्लास ए बी होता है, तो क्लास ए बी के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा आपको चौदह पंद्रह पेयर ही देखे होंगे board के अंदर, सोलह पेयर ज़्यादा से ज़्यादा देखे होंगे, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है, एक ही board के अंदर क्यों ना हम तीस पैंतीस पेयर पचास पेयर लगा के एक ही board को हम क्यों नहीं बना सकते ज़्यादा पावर का, है ना। ये चीज़ आप लोगों के समझ में आती नहीं होगी कभी, सोचते तो बहुत होगे लेकिन समझ में नहीं आती होगी भाई ऐसा क्यों है क्यों नहीं है, ठीक है। तो वो जो चीज़ है वो सारी की सारी मैं प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा आप लोगों को। जैसे ये जो board रखे हुए हैं इनके अंदर देख सकते हो आप चौदह चौदह पेयर लगे हुए हैं, लेकिन अगर मान लो इन्हीं board के अंदर हम ज़्यादा पेयर ट्रांजिस्टर के ऐड कर दें, मान लो इसके अंदर चौदह हैं तो मान लो अट्ठाईस पेयर इसके अंदर हम कर दें तो कैसी आउटपुट आएगी। यानी कि ये जो आ, आ, हम करेंगे एक्सपेरिमेंट, ये ड्राइवर board के ऊपर करेंगे। हम ड्राइवर board लेंगे एक, उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करेंगे पहले, आ, जैसे एक पेयर, दो पेयर, चार पेयर, दस पेयर, ऐसे करके हम एक एक पेयर उसके अंदर ऐड करेंगे और जो साउंड है उसके अंदर फ़र्क देखेंगे कि भाई कितना फ़र्क आ रहा है, और अलग अलग वोल्टेज दे के देखेंगे उनको कि भाई कितनी वोल्टेज पे कैसे साउंड आ रही है, और ट्रांजिस्टर चेंज करने से, इंक्रीज करने से और कम करने से साउंड के अंदर क्या फ़र्क आ रहा है, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर घट बढ़ रही है, ठीक है। तो ये जो चीज़ है ये मेरे हिसाब से अभी तक यूट्यूब पे किसी ने नहीं की होगी। इसके अंदर क्योंकि काफ़ी सारे ट्रांजिस्टर्स लग जाएंगे हमारे, हो सकता है कुछ शॉर्ट्स भी हो, शॉर्ट भी हो जाएं, तो उसमें नुकसान भी है थोड़ा सा, बट हम करके देखेंगे ये चीज़, तो जिससे कि आप लोगों को कवर हो जाएगा, सारी चीज़ें पता चल जाएंगी कि भाई क्या क्या चीज़ें हैं, ऐसा क्यों होता है, या फिर अगर कर सकते हो तो किस हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।